तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। आज आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है जिसमें अब मतलब बीच बीच में आपकी करंट अफेयर की क्लास भी आएंगी। मैंने करंट अफेयर मतलब उसको सेलेक्ट किए हैं, क्वेश्चन निकाले हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि जब लोअर पीसीएस का एग्जाम था मैंने पांच वीडियोज़ उस टाइम पे करंट अफेयर की कराई थी, और जो अपर पीसीएस का एग्जाम है आपका अप्रैल में, वो मान के चलिए कि आपको 2020 और 2021 की करंट अफेयर का आइडिया होना चाहिए, यानी पिछले दो सालों की करंट अफेयर लगभग लगभग हमेशा ही पूछी जाती है। तो अगर आप अपर लोअर पीसीएस की जो मैंने करंट अफेयर वाले फोल्डर बनाए हैं उनकी पांच वीडियोस को देखते हैं, उसके बाद में लगभग जुलाई तक मैंने वहाँ कराया था, जुलाई 2021 तक, उससे आगे अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी के मिड तक, यानी पंद्रह फरवरी तक का मैं लगभग आपको करंट अफेयर कवर कराने की कोशिश करूंगा, तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा खासा सेशन बन जाएगा, ठीक है। इसी के साथ साथ जैसे जो जनरल एग्जाम वाले हैं, ग्रुप सी वगैरह या कोई वनडे एग्जाम वगैरह या अपर पीसीएस ही क्यों ना हो, कोई भी एग्जाम हो, उसमें पुरस्कार संबंधी क्वेश्चन हमेशा आता है, ठीक है। तो बच्चे ऐसे ही परेशान रहते हैं, सर कौन से करंट अफेयर पढ़ें, क्या पढ़ें। तो लगभग मान के चले वीक में एक क्लास या हर दो हफ्ते में एक क्लास अब आपकी इस प्रकार से आएगी, ताकि आपके एग्जाम तक करंट अफेयर का जो बर्डन है आपके ऊपर से वो हट जाए, ठीक है। तो देखना मैंने सेलेक्ट किए हुए हैं, उसी कॉपी में आप लोग कंटिन्यू करना। इसको आप लोग पुरस्कार लिख लीजिए 2021-22 या 2020-21, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, आ, जो पुरस्कार होते हैं जैसे 2020 के होंगे, कोई अवार्ड्स होंगे, वो 2021 में दिए गए होंगे, जैसे 2020 का होगा दिया गया 2021 में होगा, तो बच्चों को कंफ्यूज हो जाता है कि 2020 का है तो आएगा नहीं आएगा। वो अनाउंसमेंट जब रिसेंटली किया गया होता है तो वो सारे क्वेश्चन आने की संभावनाएं रहती हैं। तो इस टॉपिक को अच्छे से तैयार कर लेना, ये आपके सभी एग्जाम, ठीक है, क्योंकि कभी ज्ञानपीठ पुरस्कार पूछ देगा, कभी दादा साहब फाल्के पूछ देगा, तो इस प्रकार की करंट अफेयर आती ही आती है। तो जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, जैसे मैं सेक्शन वाइज करा दूंगा, कभी पुरस्कार करा दी, कभी अपना स्पोर्ट्स के क्वेश्चन करा देंगे, कभी आपके सूचकांक वगैरह जो आते हैं अलग अलग इंडेक्स में रैंकिंग आती है उसके क्वेश्चन करा देंगे, तो ये आपके लिए फायदेमंद ही सिद्ध होने वाला है, ठीक है। देखना तो हेडिंग डाल लीजिए पुरस्कार, यानी मेन मेन जो अवार्ड्स हैं वो हम लोग पढ़ लेते हैं कि कौन कौन से मिले हैं इस 2021 के। बेसिकली 2021, कुछ क्वेश्चन 2022 के भी हो सकते हैं जो मेन मेन हैं अपने आप में, ठीक है। एक मैंने आपको क्वेश्चन कराया था जब आप लोअर पीसीएस का एग्जाम दे रहे थे, तो मैंने एक क्वेश्चन कहा था कि डीआरडीओ ने साइंटिस्ट ऑफ द ईयर का अवार्ड एक डॉक्टर को, एक मतलब जो अपने आप में ये हर्बल से संबंधित क्या कर रहे थे अनुसंधान, यानी रिसर्च वगैरह कर रहे थे हर्बल प्रोडक्ट्स पे, उसके आधार पे वो दवाओं दवाओं का निर्माण कर रहे थे। उनका नाम है हेमंत कुमार मतलब पांडे, और इन्होंने जो है अपने आप में हिमालयी क्षेत्र में विशेषकर पिथौरागढ़ जिले के आसपास के इलाकों में लगभग बहुत लंबे समय तक रिसर्च किया और एक जो वाइट दाद होता है ना, आपने देखा होगा बहुत से लोगों की जो समस्या होती है, उस पर जो एक दवा इन्होंने बनाई है हर्बल, उसके लिए इनको विशेषकर एक अवार्ड दिया गया डीआरडीओ द्वारा। तो इस क्वेश्चन को लिख लेना। पहला क्वेश्चन, डीआरडीओ का scientist of the year award, पुरानी लिखूंगा, ठीक है, डीआरडीओ का scientist of the year award, of the year award ये मिला है हेमंत कुमार पांडे को, हेमंत कुमार पांडे, ठीक है। यानी डीआरडीओ का scientist of the year, DRDO का scientist of the year award यानी पुरस्कार मिला हेमंत कुमार पांडे जी को। और इनका जो संबंध है वह हर्बल दवाओं से, ठीक है, जो हिमालय की जड़ी बूटियां वगैरह इनसे संबंधित चीजें इन्होंने बनाई और इनका संबंध अपने आप पे किससे है, हर्बल दवाओं से। एक क्वेश्चन आपको ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। दूसरा, क्योंकि उत्तराखंड विशेषकर हम लोग जो पढ़ते हैं उत्तराखंड विशेष ओरिएंटेड हमारा एरिया रहता है, तो 2022 के जो पद्म अवार्ड हैं, तो यू ऐसे लिखो, यूके डैश 2022 पद्म अवार्ड, यानी विशेषकर पद्मश्री मिले हैं सब इस बार, ठीक है, उत्तराखंड के लोगों को। तीन लोगों को मिला है, तीन के तीन इंपॉर्टेंट है, इनमें से कौन नहीं आएगा एग्जाम में, ठीक है। पहला आपको बताया माधुरी बर्तवाल जी, कला के क्षेत्र में, माधुरी बर्तवाल, ठीक है, इनका संबंध कला के क्षेत्र में है। दूसरा बसंती बसंती देवी, बसंती देवी, ये हैं सामाजिक कार्य। और तीसरा वंदना कटारिया, ओलंपिक में हॉकी का हॉकी में भारत का प्रतिनिधित्व इन्होंने किया है, वंदना कटारिया, ठीक है। ये तीन के तीन आपको याद रखने हैं। ये 2022 में पद्मश्री जो अवार्ड्स मिले हैं इन तीनों के नाम आपको याद रखने होंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसको कर देना है, ठीक है। और इससे पहले कि 2022 2021 के आप लोगों को पता होंगे, कुछ लोगों के 21 के भी मिले थे, वो नहीं देख रहा हूं मैं क्योंकि ये रिसेंट है 2022, तो 22 का आपने देखना है, ठीक है। इसके बाद ध्यान रखना कि जो वर्ष 2022 में, क्योंकि पद्म पहले पूछे जाते थे कि इतने पद्म अवार्ड किसको कितने मिले, कितने लोगों को मिले, ये इतना याद नहीं रखना है, क्योंकि देखो पद्म विभूषण तो सीडीएस जनरल रावत को भी मिला है इस बार, कल्याण सिंह को मिला है, पूर्व मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के हैं, और कुछ लोगों को और भी मिला है, लेकिन इतना नहीं याद रखना है, ठीक है। सीडीएस बिपिन रावत जी का नाम आप याद रखना, उनको पद्म विभूषण से नवाजा गया है इस बार, ध्यान रखना, पद्म विभूषण सीडीएस बिपिन रावत जी को, ठीक है। यानी सीडीएस बिपिन रावत जी को क्या मिला था इस बार, मरणोपरांत क्या दिया गया इनको अपने आप में जो पद्म विभूषण है, ठीक है। पद्म के सबसे बड़े अवार्ड में पद्म विभूषण होता है, फिर पद्म भूषण होता है, फिर पद्मश्री होता है, ठीक है। ये तीन इनका क्रम है। ये नागरिक सम्मान होते हैं, सबसे बड़ा भारत रत्न होता है, फिर पद्म विभूषण होता है, पद, फिर पद्म भूषण होता है, फिर पद्मश्री होता है, ठीक है। ये तीन के तीन आपको याद रखने होंगे, मतलब ये ये इनको भी मिला है, ये याद रखना है। बेसिकली क्वेश्चन आपका यहीं से पूछने की संभावनाएं रहती हैं, ठीक है।
इसके बाद हिंदी साहित्य के लिए वर्ष 2021 का, हिंदी लिटरेचर के लिए वर्ष 2021 का साहित्य अकादमी पुरस्कार। तो लिखो हिंदी साहित्य के लिए वर्ष 2021 का, हिंदी पूरा लिखना है, हिंदी साहित्य के लिए वर्ष 2021 का हिंदी का साहित्य अकादमी पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार, ठीक है, अकादमी पुरस्कार। क्या लिखा आपने? वर्ष 2021 के लिए हिंदी साहित्य के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार या हिंदी साहित्य के लिए वर्ष 2021 का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसको दिया गया है? ये दिया गया दया, दया प्रकाश सिन्हा जी को, ठीक है। किसको मिला है? दया प्रकाश सिन्हा, दया रिटायर्ड आईएएस हैं प्रकाश सिन्हा जी को, दया प्रकाश सिन्हा जी को मिला है क्या? हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी साहित्य के लिए। और इनका जो नाटक था वो था सम्राट अशोक, यानी सम्राट अशोक के लिए इनको दिया गया। इनके ब्रैकेट में लिख दो इनके नाटक का नाम जिसके लिए दिया गया है, सम्राट अशोक। सम्राट अशोक के लिए इनको क्या किया गया है, अपने आप में ये अवार्ड मिला है और टोटल 20 भाषाओं के लिए दिया गया है, ठीक है, ये साहित्य अकादमी पुरस्कार। और इंग्लिश भाषा के लिए यानी अंग्रेजी में जो दिया गया है वो दिया गया है नमिता गोखले को। वैसे बेसिकली हिंदी ही पूछता है, ठीक है, नमिता, अंग्रेजी नहीं पूछेगा आपको, गोखले। यानी ये 20 भाषाओं के लिए दिया गया, उसमें हिंदी के लिए दिया गया दया प्रकाश सिन्हा को और अंग्रेजी के लिए दिया गया नमिता गोखले को। आप सिर्फ हिंदी वाला याद रखना, इतना बहुत है, ठीक है। इसके बाद एक और अवार्ड मिला था अंतर्राष्ट्रीय ग्लो, गोल्डन ग्लोब्स 2022 अवार्ड में बेस्ट एक्टर का अवार्ड। जैसे आप लोगों ने जो मतलब ये एंटरटेनमेंट की दुनिया होती है जहां मूवी वगैरह है या बॉलीवुड है, हॉलीवुड है, यहाँ पर जैसे ऑस्कर सुना होगा, उसी प्रकार से एक ये जो हॉलीवुड का एक बहुत बड़ा अवार्ड है अंतर्राष्ट्रीय, उसको बोलते हैं गोल्डन ग्लोब्स अवार्ड, ठीक है। ये भी किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये हॉलीवुड के क्षेत्र में दिया जाता है। लॉस एंजलिस नाम सुना होगा आपने अमेरिका में, वहां पर ये अवार्ड दिया जाता है। ये इसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड जो मिला है एंड्रयू गारफील्ड को दिया गया है। तो इसको एक क्वेश्चन लिख लेना, गोल्डन ग्लोब्स 2022 अवार्ड में best actor, Golden Globes, Golden Globes पूरा लिखना है, ठीक है। गोल्डन ग्लोब्स 2022 अवार्ड में best actor, Golden Globe 2022 best actor का अवार्ड दिया गया है एंड्रयू गारफील्ड को। क्या लिखोगे? 2022 में गोल्डन ग्लोब्स अवार्ड में बेस्ट एक्टर, बेस्ट एक्टर मैंने ऐसे लिख दिया, ठीक है। बेस्ट एक्टर किसको मिले हैं? एंड्रयू गारफील्ड को, एंड्रयू गारफील्ड को मिला है। इतना ध्यान रखना बस, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी मैंने करा दिया, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको इंपॉर्टेंट मत रखना है, ठीक है। अब देखो एक और अवार्ड दिया गया है, वो आलिया भट्ट को मिला है, PETA India person of the year 2021, ठीक है। आलिया भट्ट लिखना, अभी बताता हूं क्या है। PETA, पेटा का person of the year award 2021, यानी पेटा का person of the year, of the year award 2021 किसको बनाया गया है? आलिया भट्ट को, ठीक है। इसको क्या लिखोगे? आलिया भट्ट। ये जो पेटा है बच्चों, ये क्या है? ये जो एनिमल्स होते हैं, जानवर होते हैं, इनके खिलाफ मतलब इनके लिए एथिकल दृष्टिकोण, नैतिक दृष्टिकोण अपनाने से संबंधित है। यानी अपने आप में जानवरों की रक्षा, जानवरों के लिए अच्छा काम करना, उससे जो एनिमल्स होते हैं यानी जो जानवर होते हैं, उन जानवरों के लिए एथिकल दृष्टिकोण कौन अपनाता है, उन जानवरों के लिए अच्छा काम कौन करता है, उसके लिए जो पेटा है वो क्या करता है, अपने आप में पर्सन ऑफ द ईयर चुनता है। और इस बार उसने आलिया भट्ट को चुना है क्योंकि इन्होंने जानवरों के लिए अच्छे काम किए होंगे, कुछ इन्वेस्टमेंट किया होगा ऐसी जगह जहां जानवरों के लिए फायदा हो रहा होगा, जानवरों को नुकसान नहीं हो रहा होगा। तो ये पेटा का अवार्ड है, इसको याद रखना, ठीक है। तो आपको ये अवार्ड याद रखना है, इतना ही बहुत है, ठीक। अगला है, हाल ही में किस देश ने पीएम द्वारा इंडिया को, किस देश के पीएम द्वारा इंडिया के पीएम को अपने राष्ट्र का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया? भूटान ने। यानी दिसंबर 2021 में हमारे प्रधानमंत्री को भूटान के प्रधानमंत्री यानी भूटान सरकार द्वारा अपने देश का बेस्ट जो है सबसे उच्च सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया। तो लिखो, हाल ही में किस देश ने, क्या लिखोगे, हाल ही में किस देश ने भारत के पीएम को, हाल ही में किस देश ने भारत के पीएम को अपने देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया? सर्वोच्च नागरिक सम्मान हाल ही में किस देश ने अपने देश, भारत के प्रधानमंत्री को अपने देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, जैसे भारत का भारत रत्न है ना, ऐसी इनका भी होगा, नागरिक सम्मान दिया, नागरिक सम्मान दिया, ये भूटान ने दिया है। एक क्वेश्चन ये याद रखना, ये दिसंबर 2021 में दिया गया है, ठीक है। दिसंबर 2021 में क्या दिया गया, अपने देश का सर्वोच्च जो अपने आप में नागरिक सम्मान है वो किसको मिला है? प्रधानमंत्री मोदी को। किसने? भूटान ने दिया गया है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखो जो ये है पेटा वाला, यानी पेटा मैंने क्या बताया, जानवरों के लिए है, ठीक है। यानी एक प्रकार का people for ethical treatment on animals, यानी एथिकल ट्रीटमेंट करना है अपने, peoples for ethical treatments on animal, यानी जो जानवरों के लिए आपने अच्छे काम किए उसके लिए दिया गया। क्या पता कभी पूछ देगा कि पेटा द्वारा person of the year award 2021 किसको मिला है और भारत के प्रधानमंत्री को सर्वोच्च नागरिक सम्मान किस देश ने दिया है अपने देश का, वो भूटान ने, ये हो गया, ठीक है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड है, बहुत हाईलाइट नहीं रहता लेकिन वो बहुत ज्यादा जरूरी है, इसको ध्यान रखना चाहिए। रामानुजन पुरस्कार, किस महिला को मिला है? गणित के क्षेत्र में मिलता है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी महिला बन गई विश्व की वो। रामानुजन पुरस्कार मिला है प्रोफेसर नीना गुप्ता जी को, नीना गुप्ता। और इसके ब्रैकेट में लिख लो गणित के क्षेत्र में, ये दिया जाता है मैथ्स के क्षेत्र में। ये बनी है विश्व की थर्ड महिला और भारत की चौथी पर्सन, ठीक है, third women of the world, third women of the world, ठीक है, यानी विश्व की तीसरी महिला बनी जिनको ये अवार्ड मिला है और भारत की फोर्थ पर्सन है, इंडिया की फोर्थ क्या है पर्सन है, ठीक है, भारत की चौथी व्यक्ति है और विश्व की तीसरी महिला है जिनको रामानुजन अवार्ड मिला, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अब जैसे टाइम मैगजीन के बारे में भी पहले क्वेश्चन आपको नहीं आता कि टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर किसको चुना, पहले आते थे जैसे रुड़की वगैरह ये एग्जाम कराते थे उसमें पूछ दिया जाता था कि टाइम, टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर किसको चुना, ये वो, हालांकि अब ये नहीं आते, फिर भी एक आप लोग लिख लीजिए नोट करके, टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर किसको चुना है, एलन मस्क को, ठीक है। टाइम मैगजीन ने पर्सन ऑफ द ईयर किसको चुना है, एलन मस्क को, ठीक, एलन टेस्ला कंपनी के हैं, ठीक है, मस्क। तो टाइम मैगजीन की person of the year, Time magazine ने क्या चुना है इनको, पर्सन ऑफ द ईयर, ठीक है। बहुत बड़ी बात होती है टाइम मैगजीन के फ्रंट में आना, बहुत बड़ी है, तो एलन मस्क को ही चुना गया है। अब देखिए इसके बाद मिस यूनिवर्स 2021, सभी को पता है हरनाज सिंधु, ठीक है, ये आपको आना चाहिए, Harnaaz Kaur Sandhu. Miss Universe, Miss Universe 2021 किसको मिला है, हरनाज कौर सिंधु, हरनाज कौर, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, आपका ये पेपर आ सक, पेपर में आ सकता है 2021 में। इंडिया की कौन सी पर्सन बनी है, थर्ड इंडियन बनी, ठीक है, थर्ड इंडियन जो मिस यूनिवर्स बनी। पहली कब बनी थी, 1994 में, कौन, सुष्मिता सेन। दूसरी सन 2000 में लारा दत्ता, और तीसरी 2021 में कौन बनी है, हरनाज कौर सिंधु। ये ध्यान रखना आपको, ये आ सकता है। और ये जो अपने आप में था, ये कौन सा था, ये 2021 में जो मिस यूनिवर्स अवार्ड था ये सेवेंटी नंबर का था, ठीक है, 70 यानी 70वें नंबर का ये अवार्ड मतलब वो था, प्रोग्राम था। और ये हुआ था इजराइल के इलियट में। कहाँ हुआ था, ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछता है, इजराइल के इलियट नामक जगह पे, इलियट शहर में, इजराइल के इलियट में ये हुआ था, ये ध्यान रखना। मिस यूनिवर्स इजराइल के इलियट में हुआ था, 70वें नंबर का था। हरनाज कौर सिंधु बनी थर्ड मतलब इंडियन बनी जो इस बार ही बनी। सबसे पहले 1994 में सुष्मिता सेन, 2000 में लारा दत्ता बनी थी। ये क्वेश्चन आपको ध्यान में रखना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद आता है आपका बच्चों ज्ञानपीठ पुरस्कार, ये मोस्ट इंपोर्टेंट करना। इस बार ज्ञानपीठ पुरस्कार 2020 और 2021 का एक ही मतलब साथ दिया गया, क्योंकि कोविड की वजह से नहीं दिया गया होगा, तो आपको दो, दोनों ध्यान रखने हैं, ठीक है। ज्ञानपीठ पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है, ज्ञानपीठ पुरस्कार मोस्ट इंपोर्टेंट करना है इसको, ठीक है। देखो दोनों लिखना है आपको। जो फिफ्टी सिक्स्थ नंबर का था वो था 2020 के लिए, और जो फिफ्टी सेवन्थ नंबर का था वो था 2021 के लिए। दोनों के नाम याद रखने हैं। ऊपर वाला मिला है असमिया, यानी असम के हैं वो, उनका नाम है नीलमणि फूकन। क्या है? नीलमणि फूकन जी को मिला है, ठीक है, फूकन। ये ब्रैकेट में असमिया लिख दो। और जो सेवन फिफ्टी सेवन मिला है दामोदर माउजो कोंकणी, दामोदर माउजो, ठीक है, ये है माउजो, ये है कोंकणी, यानी कोंकण मतलब गोवा के तट के इलाका कोंकणी भाषा के हैं, ठीक है। कोंकणी उपन्यासकार, कोंकणी उपन्यासकार ये हैं। और ऊपर वाले जो नीलमणि फुकन है वो अपने आप में क्या है, असमिया कवि है, ठीक है। ये कौन से हैं? असमिया कवि, यानी असम, असमिया कवि। और जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है साहित्य के क्षेत्र का सबसे बड़ा पुरस्कार इसको माना जाता है ज्ञानपीठ पुरस्कार को। और ये ज्ञानपीठ पुरस्कारों की जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी 1965 से, ऐसे भी पूछे जाते हैं क्वेश्चन। और पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार जो मिला था जी शंकर कुरूप को मिला था, ठीक है, शंकर कुरूप, शंकर कुरूप जी को पहला क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार की पूरी डिटेल आप लोग ध्यान रखना कि 56 और 57 किसको मिला है और कब से इसकी शुरुआत हुई थी। ये क्वेश्चन इसी प्रकार से आपके पूछे जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट अपने आप में रहता है, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोग। इसके बाद देखो एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिखना, इंदिरा गांधी निशस्त्रीकरण व विकास, इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण व विकास पुरस्कार 2021 मोस्ट इंपोर्टेंट करना। इंदिरा गांधी मोस्ट इंपोर्टेंट है, इंदिरा गांधी शांति यानी पीस, निशस्त्रीकरण यानी निरस्त्रीकरण भी, निशस्त्रीकरण जो भी लिखा हो, निरस्त्रीकरण यानी अस्त्रों का त्याग, ठीक है, निरस्त्रीकरण व विकास पुरस्कार मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, विकास पुरस्कार 2021, 2021 को सुपर इंपोर्टेंट करना इसको, इन दोनों क्वेश्चनों को। ये बच्चों एक समाज सेवी संस्था है, उसका नाम है प्रथम, उसको दिया गया है, ठीक है। तो इसको लिखो समाज सेवी संस्था, समाज सेवी संस्था प्रथम को मिला है, ठीक है। ये प्रथम एक समाज सेवी संस्था है जो क्या करती है, गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए काम करती है, यानी क्वालिटी जो एजुकेशन होती है उसके लिए काम करती है। तो ब्रैकेट में लिखो गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए ये कार्य करती है। तो ये ध्यान रखना, ये हमेशा इंपॉर्टेंट रहता है कि इंदिरा गांधी शांति निशस्त्रीकरण व विकास पुरस्कार 2021 को उसको दिया गया है, समाज सेवी संस्था प्रथम को दिया गया है और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए। और जो प्रथम जो समाज सेवी संस्था है ये 1995 में बनी थी बॉम्बे में, ठीक है, यानी मुंबई में बनी थी। किसने बनाई थी, क्या बनाई थी, वो नहीं देखना है, ठीक है।
इसके बाद आता है सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म समारोह में बेस्ट एक्टर और एक्ट्रेस का अवार्ड किसको मिला? मनोज वाजपेयी को मिला था बेस्ट एक्टर, और बेस्ट एक्ट्रेस जो मिली थी वो मिली थी कंगना रनौत, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन लिख लो, सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म समारोह में बेस्ट एक्टर और एक्ट्रेस, ठीक है, सिक्सटी सेवंथ राष्ट्रीय फिल्म समारोह, राष्ट्रीय फिल्म समारोह, इसमें क्या लिखोगे? बेस्ट एक्टर या और बेस्ट एक्ट्रेस। तो एक्टर में पूछेगा तो मनोज वाजपेयी, मनोज वाजपेयी, ठीक है, और एक्ट्रेस पूछेगा तो कंगना रनौत, कंगना रनौत। छोटा सा लिख रहा हूं मैं, आप लोगों ने सुनी ही इनके नाम, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, तो सड़सठवें फिल्म जो राष्ट्रीय फिल्म समारोह है, बेस्ट एक्टर और एक्ट्रेस पूछेगा तो कंगना रनौत एक्ट्रेस में आएगी और एक्टर पूछेगा तो मनोज वाजपेयी, ठीक है। और ये प्रथम और ये ज्ञानपीठ पुरस्कार तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको तो आपने ध्यान में रखना ही रखना है, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला जो आता है वो आता है दादा साहब फाल्के अवार्ड 2021 में किसको दिया गया, मोस्ट इंपोर्टेंट। तो लिखो दादा साहब फाल्के, दादा साहेब फाल्के अवार्ड 2021 किसको, मोस्ट इंपोर्टेंट, ठीक है। ये मिला है रजनीकांत को, सुपर इंपोर्टेंट कर देना इस क्वेश्चन को, रजनीकांत, रजनीकांत को मिला। और ये किस क्षेत्र में दिया जाता है पता ही है आपको, ये दादा साहब फाल्के पुरस्कार इंडस्ट्री यानी बॉलीवुड इंडस्ट्री, हॉलीवुड जो भी है ना, मतलब बॉलीवुड वगैरह के क्षेत्र में यानी मूवीज वगैरह के क्षेत्र में दिया जाता है। तो ध्यान रखना, इसकी शुरुआत हुई थी 1969 से और पहला जो मिला था देविका रानी को मिला था। पहले पूछे जाते थे कि ये पहला किसको मिला, लेकिन ये पहला वगैरह नहीं पूछता है, पहला देविका रानी को मिला था, लेकिन 2021 का जो करंट अफेयर है वो रजनीकांत को मिला था, वो आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके बाद अगला लिखना है बाईसवां लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार, ये किसको मिलता है? रणदीप गुलेरिया जी को, जो कि एम्स के महानिदेशक है, एम्स के निदेशक है रणदीप गुलेरिया जी को, उनको मिला है बाईसवां लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार। तो लिखो बाईसवां लाल बहादुर शास्त्री, मैंने शॉर्ट में लिख दिया, ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार, राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार किसको दिया गया है? ये दिया गया रणदीप गुलेरिया जी को, ये कि एम्स के क्या हैं, निदेशक हैं। ये अभी जो अपने आप में कोविड टाइम पे इनका काम है वो सराहनीय था, इसीलिए इनको ये दिया गया है गुलेरिया जी को, ठीक है, रणदीप गुलेरिया जी को मिला है क्या बाईसवां लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार, ये भी ध्यान देखना, ठीक है। अब आता है बच्चों 2021 के नोबेल पुरस्कार। तो 2021 में जो नोबेल पुरस्कार मिले हैं वो तो आपको नोबेल तो हमेशा याद रखने हैं, मैं आपको बता देता हूँ, शांति और साहित्य का ही एग्जाम में बेसिकली पूछा जाता है, तो और तो कोई भरोसा नहीं कि पूछे ना पूछे, लेकिन 2021 नोबेल पुरस्कार लिखना है, ठीक है, नोबेल पुरस्कार देखो जो सबसे इंपॉर्टेंट रहते हैं वो हम सबसे पहले पढ़ लेते हैं। एक साहित्य का, और दूसरा पीस यानी शांति का। साहित्य और शांति का तो हमने क्या करना है, ध्यान में रखना है। देखो साहित्य का जो मिला है वो मिला है अब्दुल रज्जाक गुरनाह को। क्या किसको मिला है, मोस्ट इंपोर्टेंट करना है इसको, अब्दुल रज्जाक गुरनाह, ब्रैकेट में लिख लो तंजानिया, ठीक है, ये तंजानिया के हैं। दूसरा शांति का मिला है मारिया, मोस्ट इंपोर्टेंट है मारिया रेस्सा, मारिया रेस्सा व दमित्री मुराटाओ को, व दमित्री मुराटाओ। ये दो के दो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं हमेशा कि साहित्य और शांति का जो नोबेल पुरस्कार है वो किसको मिला है वर्ष 2021 के लिए। साहित्य मिला है अब्दुल रज्जाक गुरनाह को, जबकि शांति मिला है मारिया रेस्सा व दामित्री मुराटाओ को, ये दो लोगों को मिला है। अब ध्यान रखना, हमेशा क्वेश्चन जरूरी नहीं कि आपसे नोबेल ही पूछे, कभी कभी इनके देश का नाम भी पूछ सकता है कि कहाँ के हैं, तो इनके दोनों का नाम याद रखना, ये दो ये कहाँ की हैं, ये कहाँ के हैं, ठीक है, इनकी कंट्रीज का नाम आपको खुद ढूंढना होगा और ये कहाँ के हैं, तंजानिया, ठीक है। इसके अलावा जैसे आप लोग, अब मैं लिखा नहीं रहा हूँ, सुन लेना, यहाँ बोर्ड पे नहीं लिखूंगा मैं। चिकित्सा, चिकित्सा है, भौतिकी है, रसायन है और आर्थिक है, यानी इकोनॉमी के क्षेत्र में, तो इतना इसमें पूछता नहीं है बेसिकली, क्योंकि दो दो तीन तीन लोगों को मिला होता हो तो ज्यादातर यही पूछता है। फिर भी चिकित्सा सुन लो, चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार मिला है डेविड जूलियस व अर्देम पटापाउटियन, ध्यान से सुनना, चिकित्सा का मिला है डेविड जूलियस, डेविड जूलियस तथा अर्देम, अर्देम पटापाउटियन, अर्देम पटापाउटियन, ये अर्देम पटापाउटियम, इनको मिला है किसका, डेविड जूलियस के साथ चिकित्सा का। भौतिकी का मिला है श्युकोरो मानेबे व क्लास हेसलमैन तथा जियोर्जियो फेरिस्क। अब इतने नाम नहीं आते हैं पेपर में, बेसिकली आप लोग नेट में गूगल पे सर्च करके लिख लेना अपनी कॉपी में। भौतिकी का सुन लो, श्युकोरो मोनेबे एक नाम ये हो गया, क्लास हेसलमैन दूसरा नाम ये हो गया, जियोर्जियो पेरिस्क तीसरा नाम ये हो गया, यानी भौतिकी का, ठीक है। रसायन का सुनना, बेंजामिन लिस्ट पहला नाम, दूसरा नाम है डेविड सी मैकमिलन, ये तो नॉर्मल नाम है, याद हो जाएंगे आपको। रसायन के बेंजामिन लिस्ट व डेविड सी मैकमिलन, ये रसायन के हैं, ठीक है। साहित्य मैंने बता दिया, शांति बता दिया, आर्थिक, लास्ट में आर्थिक क्षेत्र में मिला है डेविड कार्ड, किसको, डेविड कार्ड तथा Joshua Angrist, David Card, Joshua Angrist व गुइडो इम्बेसे, यानी गुइडो इम्बेसे, ये तीन लोगों को मिला है। तो इतने नाम आपको ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, गूगल करना, एक बार सर्च करना कि 2021 के नोबेल पुरस्कार में, लेकिन ये दो याद रखना है आपको, साहित्य व शांति का। बाकी तीन के तीन जो है, तीन चार जो है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, रसायन, ये जो भी है ये आप लोग चेक कर लेना, ठीक है। इसके बाद आता है एक फ्लोरेंस नाइटिंगेल, यानी राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 मिला है ब्रिगेडियर एस वी सरस्वती को, क्योंकि इनने आर्मी में होते हुए नर्सिंग वहां पे हैं, नर्सिंग ऑफिसर ब्रिगेडियर रैंक की होंगी, तो उन्होंने वहां पे अच्छा काम किया है। तो राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 लिखो, नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2020, यानी राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 मिला है brigadier brigadier S V Saraswati ji को, एस वी सरस्वती, ठीक है, ब्रिगेडियर एस वी सरस्वती जी को क्या मिला है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन करना, पुलिंजर अवार्ड या पुलित्जर अवार्ड ये किस क्षेत्र में दिया जाता है, पत्रकारिता के क्षेत्र में, रिपोर्टिंग, ठीक है। पुरस्कार 2021 ये भारतीय मूल की हैं, इनका नाम है मेघा राजगोपालन, भारत ब्रैकेट में लिख लेना भारतीय मूल की मेघा राजगोपालन, ब्रैकेट में लिख लेना भारतीय मूल की। और इन्होंने जो पुलित्जर पुरस्कार 2021 पाया है, इसकी जो है ये किस क्षेत्र में दिया जाता है, पत्रकारिता, रिपोर्टिंग। और इन्होंने क्या किया, जो चीन का अपने आप में झिंजियांग प्रांत है, ये इंडिया मूल की है, ठीक है, भारतीय मूल की लिख देना भारतीय, जो चीन का झिंजियांग प्रांत है जहां पर उइगर मुसलमानों का नाम आपने सुना होगा, उन उइगर मुसलमानों को कैसे कैद किया गया है उस पर एक रिपोर्ट लेके आई, गुप्त रिपोर्ट बना के लेके आई, उसी के लिए इन्हीं के साहस के लिए इनको क्या दिया गया, पुलित्जर अवार्ड से सम्मानित किया गया, ये आपको आना चाहिए, ठीक है। अगला आता है अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार किसको मिला, डेविड डियोज को, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इंटरनेशनल बुकर अवार्ड यानी अंतर्राष्ट्रीय, पहले इसको मान बुकर बोलते थे, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार इंटरनेशनल बुकर अवार्ड मिला है डेविड डियोज को, डेविड डियोज, ठीक है, डेविड डियोज को मिला है। और ये फ्रांसीसी हैं और पहले फ्रांसीसी हैं जिनको ये अवार्ड मिला है, और इन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान की कहानी लिखी थी, उसके लिए इनको मिला है। और ये जो अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कारों की शुरुआत हुई है वो 2005 से शुरू हुई थी, ठीक है, यानी अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार कहाँ से शुरू हुए पूछेगा तो 2005 से, लेकिन ये डेविड डियोज का नाम याद को आपको रखना है, ठीक है। इसके बाद आता है एक अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020 भारत रत्न प्रोफेसर सी एन राव को मिला है। यानी जो एनी अवार्ड है इसको ऊर्जा के क्षेत्र में, यानी ऊर्जा अनुसंधान, यानी एनर्जी जो अपने आप में क्या है, रिसर्च है, उस क्षेत्र का नोबल कहा जाता है। तो लिखो 2020 का एनी अवार्ड, 2020 एनी अवार्ड, एनी अवार्ड को ब्रैकेट में लिख लेना आप लोग, ऊर्जा के क्षेत्र का, ऊर्जा अनुसंधान क्षेत्र का नोबल कहते हैं इसको, ठीक है। ये है एक भारत रत्न भारत रत्न ये 2020 का है, ठीक है। Bharat Ratna professor C N R Rao, professor C N R Rao, इनको मिला है 2020 का NE award Bharat Ratna professor C N R Rao को, ठीक है। इसके बाद अंतिम दो क्वेश्चन आते हैं। एक आता है वर्ष 2020 का व्यास सम्मान, क्योंकि 2021 में दिया गया और हमें मिला 2020 का दिया गया 21 में, तो 21 के ही तहत आता है क्वेश्चन, वो मिला है शरद पगारे को, ठीक है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। वर्ष 2020 का व्यास सम्मान लिखो, वर्ष 2020 का व्यास सम्मान मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना है, ठीक है। व्यास सम्मान ये मिला है शरद, शरद पगारे जी को, ठीक है, पगारे। और इनकी एक रचना है पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी, उसके लिए मिला है, ठीक है। तो ब्रैकेट में लिखो पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी के लिए, साम्राज्ञी के लिए इनको दिया गया है। पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी के लिए वर्ष 2020 का व्यास सम्मान शरद पगारे जी को दिया गया, ये ध्यान में रखना आप लोग, ठीक है। और ये जो अवार्ड दिया गया है ये 1991 से दिया जा रहा है, कौन सा व्यास सम्मान, और किसके द्वारा दिया जाता है? बिरला फाउंडेशन के द्वारा। और अंतिम जो क्वेश्चन है वो मोस्ट इंपोर्टेंट है, गांधी शांति पुरस्कार 2020 किसको मिला? बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को, जो कि बांग्लादेश के राष्ट्रपति संभवतः रहे, क्या इस टाइप का कुछ है, देख लेना एक बार। तो अंतिम क्वेश्चन आज के दिन का आप लोग लिखो, वर्ष 2020, क्योंकि दिया गया 2021 में तो आपको 2020 के अकॉर्डिंग ही पढ़ना होगा, ठीक है। तो वर्ष 2020 का लिखो आप लोग, गांधी शांति पुरस्कार 2020, गांधी शांति पुरस्कार वर्ष 2020 का मिला है किसको? बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान, बांग्लादेश के हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन होगा, बंग बंधु शेख मुजीबुर रहमान, ठीक है, इनको ये दिया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने आप में। ये था आपका मेन मेन पुरस्कार जो कि वर्ष 2021 के हैं। 2021 में इसके अलावा कोई पुरस्कार नहीं मिला है, नहीं पेपर में आएगा, ठीक है। अगर 2021 के पुरस्कार से क्वेश्चन आता है, चाहे अपर पीसीएस में हो या कोई आपके ग्रुप सी या कोई अदर एग्जाम में हो, इतने से आपका काम बन जाएगा, क्योंकि बैंकिंग वैंकिंग वाले पुरस्कार यहाँ नहीं पूछे जाते हैं, ये ट्रेडिशनल पुरस्कार ही पूछता है, यूकेपीएससी हो या यूके ट्रिपल एस सी हो, वो बैंकिंग सेक्टर रेलवे सेक्टर वो अलग चीज है, ठीक है। इतने से आपका ये काम बन जाएगा। नेक्स्ट करंट अफेयर में हम लोग अभी देखो, क्योंकि अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी तक मैंने आपको करंट अफेयर करानी है, लेकिन एक बार इस टाइप की चीजें जहां से पुरस्कार है, रैंकिंग है, इस टाइप की चीजें, स्पोर्ट्स के क्वेश्चन है, वो मैं एक बार करा देता हूं। फिर मिलते हैं अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिए, थैंक यू.